Hello friends, welcome to our channel MP Gyan Station. This is Manish Srivastava. जैसा कि आप जानते हैं कि हर संडे हम लोग current affairs के ऊपर लेक्चर्स लेकर आते हैं, तो this is a weekly current affair series जो हमने स्टार्ट की हुई है और भी हर वीक के जो current affairs हैं आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो अगर आप current affairs के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं डिफरेंट competitive exams के लिए, तो this series is very helpful, क्योंकि जो भी वीक के अंदर जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं उसको हम इस सीरीज में कवर करते हैं। तो let's start with our lecture और current affairs. तो सबसे पहली जो न्यूज़ बहुत अभी आपने देखा होगा न्यूज़पेपर्स मीडिया इस पे आई हुई है, वो है कैबिनेट ने अप्रूव किया है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। अब ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो है इसका ओवरव्यू जो है आपका MHRD जो मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स है उसकी वेबसाइट पे एक 66 पेजेस की एक जो है रिपोर्ट डली हुई है, that is a overview of national education policy. अब ये एजुकेशन पॉलिसी को जो है बताया गया है कि अपडेट हो गई है और काफ़ी कुछ चेंजेस ला दिए हैं इसने हमारे एजुकेशन सिस्टम में, जिसको बहुत क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि जैसे इसके बारे में आप, आप भी उसी एजुकेशन सिस्टम से निकल कर आए होंगे, जितने भी व्यूअर्स हैं हमारे वो इसी एज ग्रुप के हैं, तो मोस्टली सभी ने जो है पुराने एजुकेशन सिस्टम से कवर किया हुआ है अपना एजुकेशन। तो अब जो है जो हमारी पिछली जनरेशन है, मतलब जो हमसे छोटी जनरेशन है, उसके लिए ये जो है काफ़ी अच्छा जो है मॉडल स्टार्ट किया है गवर्नमेंट ने, उसके बारे में है ये आपकी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। तो मैंने यहाँ पे अभी बहुत डिटेल में जो है इसको कवर नहीं किया है, मैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको कवर कर दे रहा हूँ कि union cabinet led by prime minister Narendra Modi approve national education policy 2020 on 29 july, ये 29 जुलाई को अप्रूव की गई है। और मेन ऑब्जेक्टिव जो पॉलिसी का है वो make transformational reforms large scale in both school and higher education sector. तो स्कूल लेवल पे भी और हायर एजुकेशन सेक्टर पे भी इस पॉलिसी को जो है फॉर्मुलेट किया जाएगा। What is the first education policy of twenty first century. अब इसे क्यों बोला जा रहा है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की ये पहली जो है एजुकेशन पॉलिसी है, क्योंकि जो पुरानी एजुकेशन पॉलिसी india में आई थी वो एक 1986, इसके अलावा इससे पहले 1968 में आई थी। 1986 वाली ही पॉलिसी को 1992 में वापस से रिवाइज किया गया था। तो लगभग 34 इयर्स के बाद हमारे पास ये जो है पॉलिसी आई है। यहाँ पे जो है मैं कुछ इसके पॉइंट्स इंक्लूड कर दे रहा हूँ, आप जो है उसको थोड़ा सा समझ पाएंगे कि क्या हुआ है बेसिक चेंजेस। अभी जो है गवर्नमेंट ऑफ india ने ये कहा है कि MHRD की वेबसाइट पर जो है एक और जो है रिपोर्ट आएगी जो पूरी एकदम डिटेल में रहेगी 300 पेजेस की, जो अभी तक अपलोड नहीं हुई है। उस पर 66 पेजेस वाली जो रिपोर्ट है उससे मैं आपको कुछ ओवरव्यूज बता दे रहा हूँ कि क्या है। और अगर आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो मैं इसके ऊपर एक पूरा एक लेक्चर भी बना दूंगा जिसमें new education policy क्या है, किस किस सेगमेंट्स में है। बस यहाँ मैं कुछ चीज़ें इंक्लूड कर रहा हूँ। तो जैसे कि आपको पता था कि पहले आप स्कूल जाते थे तो टेन प्लस टू स्कीम हुआ करती थी, जिसमें आप हायर सेकेंडरी एग्जाम्स देते थे इलेवन ट्वेल्थ के बाद, और जो आपके शुरू में जो होता था वो प्राइमरी और मिडिल क्लास हुआ करती थी। उस सेगमेंट को तोड़ दिया गया है और अब five plus three plus three plus four system आ गया है। पांच जो पहला फाइव है उसमें तीन साल प्री प्राइमरी रहेगा, जो आज पहले पहले बोला जाए प्री प्राइमरी जो था वो गवर्नमेंट स्कूल्स में नहीं होता था। जिनने भी प्राइवेट स्कूल से पढ़ा होगा उन्होंने किंडरगार्टन यूज़ किया होगा कि वो स्कूल जाते होंगे के जी वन के जी टू, ये जो था ये प्री प्राइमरी तीन साल जो होते हैं ये हमारे प्राइवेट स्कूल्स में थे, ये गवर्नमेंट स्कूल्स में फर्स्ट क्लास से ही क्लास शुरू होती थी। तो वो चीज़ चेंज हो गई है। अब वो तीन प्राइमरी प्री प्राइमरी रहेंगे और दो जो प्राइमरी रहेंगे फर्स्ट और सेकंड क्लास, ये जो है आपकी बेसिकली फर्स्ट सेकंड क्लास मिलाकर ये पाँच साल रहेंगे। फिर तीन साल फाइव प्लस थ्री स्कीम है, तो वो तीन साल जो है थ्री टू फाइव क्लास ये प्रिपरेटरी क्लासेस रहेंगी जिसमें आपको प्रिपेयर कराया जाएगा बेसिक सब्जेक्ट्स को। फिर मिडिल स्टेज रहेगी सिक्स टू एट। लेकिन जैसा अभी की एजुकेशन पॉलिसी में आप इलेवेंथ में कोई सब्जेक्ट चूज करते हैं वो सब्जेक्ट अब आप नाइन्थ में ही चूज कर लेंगे। तो स्टूडेंट हैव द चॉइस जो कि वो नाइन्थ में ही सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं। और टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड की अहमियत को कम कर दिया गया है, उतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया गया है। बोर्ड एग्जाम साल में दो बार होंगी, उन दोनों में से आप जिसमें भी अच्छे मार्क्स ले आते हो वो वाला वैलिडेट होगा। तो बच्चों के ऊपर टेंशन कम की गई है, जो पेरेंट्स बहुत प्रेशर बनाते हैं और मार्क्स के ऊपर जज करते हैं, उस चीज़ को ये चेंज किया गया है कि वो साल में एक बार भी परफॉर्म कर लेगा। जो हमारे रट्टू तोता बनाने वाली जो थ्योरी है उस चीज़ को इन्होंने इग्नोर किया है कि टेंथ और ट्वेल्थ में आप कोई भी एक बार में बोर्ड एग्जाम में जो है स्कोर कर लेते हो तो बहुत आपका वो इंपॉर्टेंस दे दी जाएगी। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स बाद में जाके क्रिटिसाइज करते हैं, मतलब जो अभी competitive exams में UPSC, पीएससी एग्जाम्स दे रहे हैं, उनको लगता है कि हम लोग जो अभी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं वो पूरे ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं और हमारे पेरेंट्स ने तो हमें बचपन में साइंस दिला दिया था, तो हमारे लिए तो कोई काम की ही नहीं है चीज़। तो उनके लिए ये बहुत अच्छी पॉलिसी आई है कि आप जो है नाइन्थ में कोई भी सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो। आपको पढ़ना है कि बेकरी पढ़ना है तो आप बेकरी चूज़ कर लो और बेकरी के साथ आप फिजिक्स पढ़ लो। अगर आपको मैथ्स पसंद नहीं है तो आप इलेवन ट्वेल्थ जो टेंथ और ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम्स में उसमें दो चॉइसेस हैं आपके ऊपर कि आप एक एडवांस मैथमेटिक्स की जगह आपको नहीं, आपको फोटोग्राफी करनी है, बेकरी करना है, आपको किसी और चीज़ में जाना है, आपको लगता है कि आपका जो है आपको मैथमेटिक्स के इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन में इंटरेस्ट नहीं है, आपको नहीं समझने आता है, किसी को जो है मतलब कोई ऐसा जैसे केमिस्ट्री से कई लोग डरते हैं तो केमिस्ट्री नहीं आती, तो आपके पास चॉइस है, आप आर्ट्स ले लीजिए, आर्ट्स के कुछ सब्जेक्ट आपको लगता है पॉलिटिकल साइंस से पढ़ना है, आपको इकोनॉमिक्स अच्छा लग रहा है तो आप कॉमर्स का सब्जेक्ट भी ले लिए। तो ये नाइन टू ट्वेल्थ में आप मल्टीपल सब्जेक्ट ले सकते हैं, ये आपकी चॉइस के ऊपर है, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। जैसे पहला हमारा जो एजुकेशन सिस्टम था उसमें बहुत ज़्यादा आपको चूज़ करना होता था कि इलेवेंथ के बाद जो है आप कक्षा ग्यारहवीं में पहुंचते ही आपको कि आप साइंस ले लीजिए, और हमारा जो है बाइफर्केशन उस बेसिस पे होता था कि भाई जो अच्छे बच्चे होते हैं वो साइंस ही लेते हैं, कॉमर्स नहीं लेते हैं, और बाद का जो सिनेरियो है वो बहुत सारा बदल जाता है। तो उस हिसाब से this is a very good change जो कि स्टूडेंट्स के परसेप्शन के अकॉर्डिंगली है, क्योंकि स्टूडेंट को क्या समझने आ रहा है और उसका क्या आगे लाइफ में, क्योंकि हमारे यहाँ केवल जो है एक टेन टू ट्वेल्थ के मार्क्स के ऊपर स्टूडेंट को लाइफ लॉन्ग जज कर जाता है, तो वो एक चीज़ चेंज होगी, उसकी जो मर्जी है वो वो चूज़ कर सकता है। जो हार्ड सेपरेशन था कि आर्ट कॉमर्स और साइंस में से, वो उनमें से कोई भी सब्जेक्ट चूज़ कर सकता है, ह्यूमैनिटीज़ को चूज़ कर सकता है, आगे वो UPSC के लिए प्रिपेयर कर रहा है तो उस हिसाब से वो सब्जेक्ट पहले ही चूज़ कर ले। इसके अलावा वोकेशनल जो ट्रेनिंग्स है उस पर ज़्यादा जोर दिया गया है कि जो हमारी कंट्री में आजकल छोटे छोटे काम्स को बहुत ज़्यादा इज्जत नहीं दी जाती है, ऐसी ट्रेनिंग्स कराई जाएगी, जैसे कारपेंट्री है, आपका मेटलर्जी है, लेथ मशीन्स पे काम कराया जाएगा, तो ये ऐसी स्किल डेवलप की जाएगी और उनके लिए वैल्यू जनरेट की जाएगी। स्पोर्ट्स को जो है पूरा जो है प्रमोशन दिया जाएगा। इसके अलावा जो है आपका इसमें एक और चीज़ मैं ऐड करूंगा कि आपका जो जो भी आप चीज़ कर रहे हैं उसमें जो है आप के मार्क्स बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करेंगे। आपको जो आज की डेट में जैसे आप जब competitive exams की प्रिपेयर करते हैं तो आप सेल्फ एनालिसिस करते हैं, तो ऐसी चीज़ आपको स्कूल्स में भी मिलेगी। आपका सेल्फ वैल्यूएशन, आप खुद को भी मार्क्स दे पाएंगे, आपके फ्रेंड्स को भी मार्क्स दे पाएंगे, आपका फ्रेंड भी आपको मार्क्स दे सकता है, आपके टीचर्स को भी आप मार्क्स दे सकते हैं। तो ये ऐसी चीज़ें जो हैं आपके नए एजुकेशन सिस्टम में आ जाएगा। जो हार्ड सेपरेशन था उसको जो है इग्नोर किया जाएगा और आप जो है कुछ जो भी आपके इंटरेस्ट पॉइंट ऑफ सब्जेक्ट है उनको चूज कर सकते हैं। उसके बाद आप जब आप अपना ग्रेजुएशन भी कर रहे होंगे तो ग्रेजुएशन में भी अगर आपको लगता है कि आपको दो साल पढ़ना है, उसके बाद आपको पढ़ने का मन नहीं है या आप किसी भी तरह से आपकी पढ़ाई छूट जाती है, तो ऐसा नहीं होगा कि आपको नए सिरे से पढ़ाई शुरू करनी पड़ेगी। अगर आपने एक साल ग्रेजुएशन किया तो आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, आपने दो साल कोर्स किया तो आपको एडवांस डिप्लोमा दे दिया जाएगा, तीन साल आपने पढ़ लिया तो आपको बैचलर्स डिग्री मिल जाएगी, और अगर आपने चार साल का कोर्स पूरा कर लिया तो आपको बैचलर डिग्री विथ रिसर्च दे दिया जाएगा। और सभी जितने भी ग्रेजुएशन होंगे वो चार साल के होंगे। जैसे आप बी ए बी एस सी आपने सुना होगा तीन साल के होते थे, तो वो आप चार साल के होंगे। और उस चार साल के बाद अगर आप जैसे आपने बी ए किया, आपको एम ए करना है तो आपको एक ही साल एम ए करना होगा। तो ये चीज़ें जो हैं हो गई हैं। इसके अलावा ट्वेल्थ के बाद जो है आपका एक कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होगा जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करवाएगी, और ये हर साल दो होंगे और एक ही एग्जाम से आपको सारे यूनिवर्सिटीज़ में ऑल ओवर india जो है इसमें आपको एडमिशन्स मिल जाएगा, चाहे वो कन्याकुमारी हो, चाहे वो आपका बोला जाए जम्मू कश्मीर हो, कहीं भी india के किसी भी पॉइंट पे आप जा सकते हैं। तो ये कुछ मैंने जो है मेजर पॉइंट्स एजुकेशन पॉलिसी के बता दिए हैं। इफ़ यू वांट कि मैं एजुकेशन पॉलिसी पे कोई एक लेक्चर लेकर आऊँ तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताइए, मैं उसके ऊपर भी लेक्चर ले आऊँगा। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो है कि india ने वेलकम किए हैं पांच rafale जो कि फ्रांस से हमने खरीदे थे, और ये अंबाला जो हमारा एयरफोर्स स्टेशन है वहाँ पे ये पांच rafale हमको रिसीव हुए हैं। Defence minister Rajnath Singh on twenty nine welcomed first batch of Rafale jet as it landed Haryana Ambala Air Force Station. यह हरियाणा के अंबाला एयरफोर्स स्टेशन पे लैंड हुए हैं और aircraft escorted by two Sukhois was welcomed by Indian Air Force. इन पांच को जो है वेलकम करने के लिए दो सुखोई जो थे उनको भी लगाया गया था। तो आपने न्यूज़ चैनल्स पे सेवन ऐसे प्लेन्स देखे होंगे एयर में, तो उसमें दो सुखोई थे। और इसका जो वेलकम किया था एयर फोर्स के हमारे चीफ मार्शल हैं आर के एस भदौरिया, वो भी एयरबेस पे प्रेजेंट थे। तो ये काफ़ी अच्छा है कि हमारे डिफेंस में जो है स्ट्रांग होने के लिए जो हमारी फ्रांस के साथ डील थी वो उसके कुछ अभी कंसाइनमेंट हमें मिले हैं। नेक्स्ट बात करें तो आई सी एम, आई सी एम आर जिसको कहा जाता है आपका Indian council of medical research, इसने जो है अप्रूवल दे दिया है इजरायली रिसर्च को जो कोऑर्डिनेट करेगी डीआरडीओ के साथ। और हमारे यहाँ जो कोविड नाइन्टीन के जो टेस्ट बहुत स्लो होते हैं कि आज आपने टेस्ट कराया तो आपको लगभग 24 घंटे बाद या कई बार तो 48 आवर्स बाद, और मैंने तो ये भी देखा न्यूज़ चैनल्स पे और कई आर्टिकल्स कवर किए हैं जिनमें 72 टू आवर्स भी लग जा रहे हैं। छोटे-छोटे जो गांव हैं वहाँ पे तीन-तीन, चार-चार दिन तक जो है सैंपल्स नहीं हो पाते हैं और उनकी रिपोर्ट्स आने में बहुत टाइम लगता है। तो उसके लिए जो है ये आईसीएमआर ने फास्ट ट्रैक अप्रूवल जो है उसके लिए इसराइल की हेल्प ली जा रही है और डीआरडीओ जो है ये कंडक्ट कराएगा। तो इसमें ये कहा जा रहा है कि इसमें जो है आप लगभग जो है मानिए आधे घंटे में भी आपको test reports max to max मिल जाएगी। तो defence research and development organisation जो डीआरडीओ है, it's collaborating Israel directorate of defence research and development जिसको डीआरडीडी कहा जाएगा, इसके साथ इसने जो है एक कोलैबोरेशन किया है to conduct trials on Indian patient that include an audio test. इसमें जो है एक ऑडियो टेस्ट होगा, एक ब्रीथ टेस्ट होगा कि वो अपनी ब्रीदिंग कैसे कर रहे हैं, एक थर्मल टेस्टिंग होगी और एक पॉली एमिनो टेस्ट होगा to isolate proteins related to COVID nineteen, और उससे बॉडी से ये चीज़ निकाल कर ये जो है बहुत जल्दी से टेस्टिंग कर देंगे। तो this will be a good initiative towards COVID nineteen. इसके बाद बात करें तो सैमसंग, foxconn और ऐसी बहुत सारी 20 कंपनीज हैं जिनको जो है एक इंसेंटिव स्कीम मिली है जिसको पीएलआई कहा गया है। ये पीएलआई जो है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव है कि india में जो है इनको जो है प्रोडक्शन करने के लिए एक इंसेंटिव दिया जा रहा है। तो government on Saturday said that a total of 22 companies, इसमें कौन-कौन सी, सैमसंग, एप्पल, 3 मैन्युफैक्चर जैसे foxconn, लास्ट लेक्चर में भी foxconn, पेगाट्रन इनके बारे में बताया था, Wistron, Lava and Micromax have filed application under PLI scheme that aims to boost local manufacturing of mobile phones and component. जो मेक इन india जो आपकी स्कीम है उसके तहत ये सब india में ही सब मैन्युफैक्चरिंग होगी और this is expected to bring an additional investment of 11,000 crore in electronics manufacturing. तो इससे जो है बताया जा रहा है कि एडिशनल इन्वेस्टमेंट होगा 11,000 करोड़ का इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में, while leading to total production worth जो है इनकी वो 11.5 lakh crore over the next 5 years जो हो जाएगी। और ये minister of electronics and IT Ravishankar Prasad ने ये चीज़ कही है कि अब इनको जो इंसेंटिव्स दिए जाएंगे इन प्लांट्स को और इनको ग्रो किया जाएगा कि india में ही इन चीज़ों को ग्रो कर पाएँ। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल दूं, आप एप्पल्स के आईफोन खरीदते हैं तो काफ़ी कॉस्टली पड़ते हैं, लेकिन जब वो india में मैन्युफैक्चर होगा तो आपको भी जो है उन पे कॉस्ट कटिंग मिलेगी, आपके पॉकेट पे जो है कम भार आएगा। तो ये, in this way this will help you.
नेक्स्ट बात करें तो तीन स्टेट्स में धोले कर, कन, जो कंजर्वेशन है इसको बोला जाए हाई हुआ है। अब ये धोले क्या होता है, तो ये धोले जो है एक स्पीशीज है जो आईसीयूएन की लिस्ट के हिसाब से एंडेंजर्ड कैटेगरी में आ गया था। आईसीयूएन के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये international union of conservation of nature जो है कि ऐसे कोई प्रजाति जो विलुप्त हो रही हो, जो एंडेंजर्ड हो रही हो, उसको जो है रेड डेटा बुक में इंक्लूड करती है। तो उसी में ये स्पीशीज इंक्लूड हुआ था। इसको एशियाटिक वाइल्ड डॉग भी कहा जाता है और ये इसका वैसे नेम ढोले है, आप याद रखेंगे। और इसका साइंटिफिक नेम कुऑन एल्पनस है, जो कि ये आपका सेंट्रल साउथ ईस्ट एशिया और साउथ साउथ ईस्ट एशिया में मोस्टली ज़्यादा मिलता है। तो इस ये जो अभी प्रेजेंटली स्टडी हुई है इसमें कर्नाटका, महाराष्ट्र और Madhya Pradesh rank high in the conservation of endangered dhole in India. तो ये india के अंदर कर्नाटका, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश इसको संरक्षण दे रहे हैं, इसको कंजर्वेशन दे रहे हैं और उन्होंने उसमें जो है रैंक भी हाई जो है अचीव किया है। Beside the tiger, the dhole is the only large carnivore in India to be classified in endangered category. Tiger के बाद कोई ऐसा स्पीशीज जो विलुप्त होता है, जो एंडेंजर्ड है आईसीयूएन के अकॉर्डिंगली जो india में है, वो है ये ढोले। तो it is protected under scheduled second of wild life protection act 1972। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के जरिए इसको जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जा रहा है। इस एनिमल का नाम ढोले है, जो आपका एशियाटिक वाइल्ड डॉग है। इसके बाद one ration card facility in 24 states में चालू कर दी गई है, जो कि यूनियन फूड मिनिस्टर जो हैं हमारे, उन्होंने तीन और स्टेट्स को भी इसमें इंक्लूड कर दिया है। अभी इक्कीस स्टेट में थी मणिपुर, नागालैंड और Uttarakhand, and the union territory of Jammu Kashmir will now offer the one nation one ration card facility. अब जो राशन कार्ड होता है जिससे आपको राशन कम प्राइस में मिलता है गवर्नमेंट्स के थ्रू, तो ये जो चीज़ है कि एक ही राशन कार्ड अगर आप किसी दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हो लेकिन आप काम के लिए दूसरी जगह पे रहे हो, तो उसके हिसाब से ये आपको रेशन कार्ड बहुत हेल्प करेगा। तो ये वन रेशन कार्ड जो पॉलिसी थी इसको 24 स्टेट्स में लागू कर दिया गया है और ये प्रेजेंटली 24 स्टेट्स में है। और ये अभी अभी जो इसका इंक्लूड किया गया है मणिपुर, नागालैंड, उत्तराखंड और union territory of Jammu and Kashmir. इसके बाद हरियाणा जो है आपका khelo India youth games 2021 का जो है होस्ट करने वाला है। और ये जो है हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर, और ये बोला जाए कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई थी union minister of youth affairs हमारे स्पोर्ट्स के, जिनका नाम किरण रिजिजू है, जो 25 जुलाई को कंडक्ट की गई थी। और इसमें कहा गया कि हरियाणा जो है fourth edition of Khelo India youth games को ऑर्गेनाइज कराएगा और the games are currently scheduled to take place after Tokyo Olympics. जो नेक्स्ट ईयर टोक्यो ओलंपिक्स होने वाले हैं, वैसे तो ओलंपिक्स इसी साल होने वाला था टोक्यो जापान में, लेकिन उसको नेक्स्ट ईयर जो है 2021 शिफ्ट कर दिया गया है। तो जब आपका टोक्यो ओलंपिक्स खत्म हो जाएगा तो उसके बाद जो है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 होगा। ये किसने कहा है? तो in a video conference sports minister Kiren Rijiju had inform that 2021 Khelo India youth games will be handle held in Panchkula. ये हरियाणा की एक सिटी है पंचकुला, वहां पे ऑर्गेनाइज किए जाएंगे।
तो this is all about the, uh, different current affairs of this week. Hope ये आपको लेक्चर समझ में आ रहा होगा। तो अगर आपको कर-, ये लेक्चर अच्छा लगा है तो आप कमेंट सेक्शन में हमको ज़रूर बताइए, और किसी भी तरह के कोई सजेशंस हो तो वो भी आप बता सकते हैं, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.